अब देखो यहाँ पे क्या है, एक ए गिवन है और A square equal to identity matrix है। तो चलिए ए स्क्वायर का मतलब होता है ए का मल्टीप्लाई ए में करना है, ठीक है। तो कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो alpha beta gamma minus alpha, alpha beta gamma minus alpha equal to identity matrix one zero zero one. तो पहला रो पहला कॉलम, तो alpha square plus beta gamma, पहला रो दूसरा कॉलम अल्फा बीटा, और बीटा का माइनस अल्फा में करोगे तो माइनस का अल्फा बीटा आएगा, ठीक है। गामा का अल्फा में करोगे तो अल्फा गामा, और माइनस अल्फा का गामा में करोगे तो माइनस अल्फा गामा। यहां पे आएगा beta gamma, minus alpha minus alpha plus का अल्फा स्क्वायर। बस माइनस प्लस का ध्यान रखोगे तो सब कुछ बढ़िया जाएगा। ये आ गया। अब जरा कंपेयर कर लो, तो पहला एलिमेंट वन के बराबर है, और ये देखो ये तो कट जाएगा, तो हमारा फाइनली क्या आ जाएगा, alpha square plus beta gamma, ये तो कट के जीरो आ गया, ये भी जीरो आ गया कट के, और ये beta gamma plus alpha square. तो कंपेयर जैसे ही करोगे इसको वन जीरो जीरो वन से, तो पहला एलिमेंट किसके बराबर है, वन के ना, तो alpha square plus beta gamma one के बराबर है। तो अल्फा स्क्वायर, अगर इन दोनों को इस साइड ले जाऊं तो one minus alpha square minus beta gamma आ जाएगा जीरो के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, क्या सी पार्ट आ रहा है, क्या सी पार्ट आ गया, देखो one minus alpha square minus beta gamma, ठीक है, क्लियर है। तो सी पार्ट इसका आंसर हो गया।